बुद्वार को अश्टमिति थी है और शिव महापुरान की कथा कहती है गणेश पुरान के तरतिय द्याय में बन्नन किया बुद्वार के दिन अगर अश्टमी पड़ जाए तो ऐसी कोई बिमारी नहीं जिसका इलाज नहोबा कुछ ना कर लो इंसर जैसा रोग भी है किड़नी लीवर जो भी उसके खड़ा वो रहें कोई तकलिफ है बस वो कटोरी में मूंग लेकर उसमें गुड़की खोड़ी रखकर पांच बेलपत्र रखकर बुद्वार और अश्टमी थी जिस दिन भगवान ने गनेश जी ने एक राक्षस का इड़नी आधिक आधिक पहुत बिमारी हो 21 बार शरीर पर से उतार कर महराज सीधे हाथ में रखकर नाम गोत्रक खुद का बोलकर और भगवान से गनेश जी से विंती करकर अश्टमी थी थी के दिन बुद्वार के दिन जो भी आ रही है बहुत समय के बाद पढ़ रही है उस दिन उस कटोरी नहीं लेना पुरानी कटोरी नहीं लेना कोई कटोरी घर में नहीं हो नहीं कटोरी और उसको गनेश जी के मंदिर में पहुचा दीजी के मंदिर में पहुचाएं गनेश जी के मंदिर में पंडी जी भी बेठे रहें हाथ में मत देना उस कटोरी को बले दर्वारी पर जोखट पर गनेश्टी के राइट हैंड की और आपका उल्टा हाथ होगा गनेश्टी का सीधा हाथ होगा तो गनेश्टी का जो राइट हैंड हो दर्शन करते समय सीधा हाथ इदर आएगा उस हाथ के वही पर अरठात जमीन पर ही रख देना पर रखना भूमी पर महाराजी केसी भी बिमारी होगी अगर चलने में भी तकलीफ हो रही होगी तो अश्टमी को करकर देखना ग्यारस या फारस तक आपको अंतर मालूब पर जाएगा यह अश्टमी कुछ साधर्ण नहीं आ रही बुद्वार के दिन अगर संकर पर एक लोटा पानी चड़ाय जाता है तो जिन लड़का जिन लड़कियों का विवाह नहीं हो रहा जिन बच्चों का विवाह नहीं हो रहा उन बच्चों के भी विवाह हो जाते हैं मारा जिनका मंगल विवाह नहीं हो रहा शादी नहीं हो रही बहुत परास्त हो गए अशुक संदरी वाली जगा पर हल लगाओ उस हल्दी को लेकर थोड़ा सा भाग पीपल पर लगाओ और पीपल के व्रख्च के निए हाद में हल्दी को लगा लिए अश्टमी तिथी हो या प्रदोस्ट का दिन यह दो में से कभी में कर सकते हैं तेरे लिए आमजान पर मिलेगा रोज का सामार तो आपने आज का खरीदा मंदल लगा वो लिखेगा तो हो और कैसा लड़का मिलना है कैसी लड़की मिलना है कैसा परिवार मिलना है जैसा चहिए वैसा शिवजी को बोलो मेरा निवेदान रहे महारा जिन बच्चों के नयन कमजोर हो और जो शिवरात्री तक भी शेहर का इंतजान ना करते हो बच्चों के नयन कमजोर हो गये हो चस्मा चड़ रहा हो चस्मा लग रहा हो उन बच्चों के लिए भी भेरव मंदिर में तेल का दिया लगा कर उसकी क खनाना यह थाय। करेगा उसके जीवन में रोग दूर हटेगा। शंकरभगवान게ों कते हैं ! दुरवा.. भुदवार के दिन, अश्तमीद अश्तमीद जिदी डिठी नि ऑश्तमीद पूर इस बार पढ़ रहा है उस दिन करेगा. इस दुर्वा का लग लग महत्व है मारत कुए के पास की सफेद दुर्वा यदि 41 दुर्वा परते एक बुद्वार को काथ लगा कर गणेजी को समर्पित करकर बापिस उठा कर उस दुर्वा को खाली पेट आपके घर में भी गणेजी होंगे उनको समर्पित करो खाली गणेजी को समर्पित करकर चवा चवा कर खाना उदर की प्रॉबलम जो भी मसा अदिक की प्रॉबलम होती है उदर से जुड़ी होती है जिस चीज से जुड़ी होगी पेट की जितनी प्रॉबलम होगी आपको जितनी भी प्रॉबलम होगी वो सारी पांच बुद्भार करना छटे बुद्वार को जरुवत ही नहीं पड़े कितनी भी प्रभलम हो पेट से जड़ी हो जितनी भी समाव यही दुर्वा शिम महापुरान की कता करती है यदी साथ बात काथ वाली दुर्वा 21 ले लो और कणेजी को समर्पित कर दो उस दुर्वा को उठा कर दूद में डाल उस दुर्वा को दूदद में डाल कर उस दूद में उस दुर्वा को मलो और जिसके सफेद चमडी पढ़ गए हो जर्म लोग को नहीं वी में पर किस आएं और अधे घंटे तक करने पर प्रदोश्काल में इस्तनान कर लें महराज आपको चर्म रोग में आराम लग जा पास नहीं हो रहा है नोकरी नहीं लग रही बहुँ जगा इंटर्वी दे दिया 21-22 दुर्भा के 108 बंडल बनाओ उसके माला बनाओ और देवी के मंदिर में माता जगदंबा के मंदिर में अर्थाक जहां शंकर पारवती कून परिवार विराजमान हो ऐसे देवी के मंदिर मे गणेजी के गले में मुमाला अर्पन करिया है अपना नाम बोलकर और जिस एक्जाम में वेटरन उसका भाव वर्णन करका महरा और वहीं से एक पुष्प लेकर अपने तमरे में जहां पढ़ते हो काच की प्लेट में उस भूल को रख दीजिए और दूसरे दिने एक्जाम के लिए चले जाएए आपको उसका फल अवश्यमी लेगा अवश्यमी आप उसमें उत्रिन होंगे फल प्राप्त होता कल सिख नियम लेना शमी के ब्रक्ष की पत्ति जैसे ये बेलपत्र होता है शिव को और गणेश को बेलपत्र शमी पत्र समर्पित होता है आपको कथा मे उनों को शमी समर्पित होता है, शमी पत्र समर्पित होता है, शिव महापुरान के कथा करती है, और गणी शरीत रपन शमन कर रहे हैं, जिसके घर में संपना की कमी पड़ती हो, बिमारियां जादा फेल रही हो, बहुत कश्ट हो महाराज, बहुत ज्यादा दुखी हो महाराज कोई काम नहीं बन रहा, बहुत तकलीफ में हो, तो शमी पत्र, शमी की पत्ती, जहां गणे जी का स्थान है, वहाँ पर पाँच शमी पत्र, पाँच समर्पित करें, और संकर जी के उपर तीन समी पत्र समर्पित करें, बहुत ध्यान देना, पाँच शमी पत्र, जहां गणे से निकलो तो उल्टी हार पर लेफ्ट भाग में चंकर जी की चोखट पर समर्पित कर एक शमीपत्र और महराज जहां लेफ्ट भाग में आपने शमीपत्र रखा है मंदिर में ना दिया लगा कर बाहर की और जहां शमीपत्र रखा है उसके ठीक साइड में एक घी का दिया करकर देखना अगले साल तक आपका प्यपार कितना चलता है हमको पताना जरूरी करके देखो एक गणेश पुरान का शिव महापुरान का ये प्रसंद करिए जीवन में उतारी है शिरी शिवाय नमस्तुप्याम